जय हिंद साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं द्विघात समीकरण के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। द्विघात समीकरण, दो घातों वाले बहुपद को द्विघात समीकरण कहते हैं। इसका व्यापक रूप होता है A x square plus B x plus C. A B C ये वास्तविक संख्याएँ होती हैं। समीकरण पी एक्स बराबर जीरो को, जहाँ पी एक्स जो है हमारा वो द्विघात बहुपद है, इसमें इसी को क्या कहते हैं, द्विघात बहुपद कहते हैं या द्विघात समीकरण कहते हैं। A x square plus B x plus C बराबर जीरो, इसको इस रूप में लिखा जाता है। इसमें नोट, नोटेड पॉइंट, पॉइंट है, प्रत्येक द्विघात बहुपद के अधिक से अधिक दो मान आ सकते हैं। उदाहरण के द्वारा हम देखते हैं, two x square minus five x plus three बराबर जीरो है। तो इसको पहले हम two, two x square minus five x plus three को हम a x square plus B x plus C के रूप में लिखेंगे। चूँकि ए इसके रूप में पहले से ही है तो हम इससे तुलना कर लेंगे। तो ए बराबर दो है, बी बराबर माइनस पाँच, सी बराबर तीन है। तो रूल के अनुसार पहले ए और सी का गुणा होता है, उसके बाद जो फैक्टर आता है, गुणा आता है हमारा मान, उसको फैक्टर करते हैं और उसको जोड़ने या घटाने पर हमारा ये बीच वाला बी आना चाहिए। तो हम देखते हैं जैसे two x square minus five x plus three बराबर जीरो है, तो दो तिहाई छः, ए और सी का गुणा करें, ए इंटू सी बराबर छः आ रहा है। तो छः को हम इस तरह से तोड़ें, फैक्टर करें कि इसको जोड़ने या घटाने पर पाँच आए। तो दो गुणे तीन, दो तिहाई छः भी होता है और दो और तीन जोड़ने पर पाँच आ जाएगा। तो इसका फैक्टर हमें मिल चुका है। तो हम लिखेंगे two x square minus five x, तो five x plus three is equal to zero. अब इसी को हम लिखेंगे two x square minus two x minus three x. अब देखो माइनस माइनस प्लस होता है लेकिन चिन्ह माइनस लगता है, और दो और तीन पाँच plus three is equal to zero. अब इन दोनों पदों में देखिए कि इसमें टू एक्स कॉमन है, इसमें भी टू एक्स, और इसमें तीन कॉमन है, इसमें भी तीन। तो हम लिख लेंगे टू एक्स कॉमन बचेगा एक्स माइनस वन, फिर इसमें माइनस तीन कॉमन ले लेंगे, x minus one is equal to zero. अब इन सब में एक्स माइनस वन कॉमन है और ये बचेगा टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। तो हमारा मान आ जाएगा एक एक्स माइनस एक बराबर जीरो हो जाएगा, तो एक्स बराबर एक आ जाएगा। ठीक है, एक वैल्यू ये हो गया हमारा, और एक वैल्यू हो जाएगा हमारा टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, एक्स बराबर तीन बटा दो। तो साथियों ये था हमारा द्विघात समीकरण।